चलिए आज की क्लास में अभी हम लोग देखते हैं उच्च न्यायालय को, यानी कि हाई कोर्ट्स को। हाई कोर्ट्स का काम तो लगभग सभी को मालूम ही होगा, फिर भी इससे संबंधित कितने प्रश्न अभी तक आए हैं ट्वेंटी ईयर्स में, हम लोग अभी सबको डिस्कस करेंगे बारी बारी से। चलिए पहले मेरे कुछ प्रश्नों का उत्तर दीजिए कि भारत में सबसे पहला हाई कोर्ट जो है वो कहाँ स्थापित किया गया था, कब किया गया था और कौन से चार्टर से किया गया था। चलिए अब हम लोग इन सारे क्वेश्चंस को देखते हैं। अंडमान एवं निको अंडमान एवं निकोबार द्वीप समूह किस उच्च न्यायालय के क्षेत्राधिकार के अंतर्गत आते हैं? तो ये कलकत्ता उच्च न्यायालय के अंतर्गत आते हैं, अंडमान और निकोबार। कई बार ये प्रश्न है ना वो पूछा गया है और इसमें ना आपको कंफ्यूज करेंगे, चेन्नई दे देंगे या फिर तमिलनाडु के दे देंगे, कर्नाटका दे देंगे, तो दक्षिण के कई राज्य देके आपको कंफ्यूज करने की कोशिश करेंगे। तो अंडमान और निकोबार द्वीप समूह किसके अंतर्गत में आता है? ये कलकत्ता उच्च न्यायालय के अंतर्गत आता है। और उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों के वेतन और भत्ते यानी अलाउंसेस किस निधि के से दिए जाते हैं? तो राज्य की सिंचित निधि से। राज्य का जो सिंचित निधि है इससे उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों के वेतन और भत्ते दिए जाते हैं। फिर देखते हैं कि उच्चतम न्यायालय के निर्णय से पूर्व किसी किस उच्च न्यायालय ने यह निर्णय दिया कि एक ही बार में तीन बार तलाक कहने से तलाक होना गैरकानूनी है? तो ये कहा था इलाहाबाद उच्च न्यायालय ने। सबसे पहले इलाहाबाद उच्च न्यायालय ने ही कहा था कि तीन बार तलाक कहने से तलाक कहना गैरकानूनी गैरकानूनी होगा। आगे देखते हैं, न्यायाधीशों को हटाने की प्रक्रिया में तीन सदस्यीय समिति, तो ये है भारत के मुख्य न्यायाधीश सीजेआई यानी chief chief justice of India या उच्चतम न्यायालय का अन्य कोई वरिष्ठ न्यायाधीश, उच्च न्यायालय का मुख्य न्यायाधीश और एक प्रख्यात विधिवेत्ता का होना जरूरी है। न्यायाधीशों को हटाने की प्रक्रिया में तीन सदस्यीय समिति होती है, जिसमें भारत के मुख्य न्यायाधीश यानी चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया या उच्चतम न्यायालय का कोई अन्य वरिष्ठ न्यायाधीश, उच्च न्यायालय का मुख्य न्यायाधीश और एक प्रख्यात विधिवेत्ता का होना आवश्यक है। आगे देखते हैं, एक उच्च न्यायालय का न्यायाधीश अपना त्यागपत्र किसे संबोधित करता है? तो राष्ट्रपति को। एक उच्च न्यायालय का न्यायाधीश जो है अपना त्यागपत्र किसको संबोधित करके देता है? तो राष्ट्रपति को संबोधित करके देता है। उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की सेवानिवृत्ति की आयु क्या है? तो ये बासठ वर्ष है, या मतलब बासठ वर्ष में सेवानिवृत्त सेवानिवृत्त हो जाते हैं, लेकिन उच्चतम न्यायालय में यही वाला मामला आंकड़ा जो है ना वो पैंसठ साल का हो जाता है। तो बासठ साल की क्या कहाँ पर है? तो उच्च न्यायालय में, और पैंसठ साल उच्चतम न्यायालय में। जब सर्वोच्च न्यायालय किसी व्यक्ति अथवा संस्था को उसके दायित्वों के निर्वहन हेतु रिट जारी करता है तो उस लेख को क्या कहते हैं? उसको बोलते हैं परमादेश।
परमादेश बोलते हैं उसको, मैंडमस बोलते हैं अंग्रेजी में। जब सर्वोच्च न्यायालय किसी व्यक्ति अथवा संस्था को उसके दायित्वों के निर्वाह हेतु रिट जारी करता है तो उस लेख को क्या कहते हैं? तो परमादेश बोलते हैं, मैंडमस। भारत में उच्च न्यायालयों की संख्या कितनी है? तो 25 है। भारत में कितने उच्च न्यायालय हैं? टोटल 25 उच्च न्यायालय हैं। और राज्य कितने हैं? राज्य 28 हैं जम्मू एंड कश्मीर के हटने के बाद। और केंद्र शासित प्रदेशों की संख्या भी आठ है। तो आप देखिए कि कहीं ना कहीं से कुछ ना कुछ उच्च न्यायालय से बाकी जो केंद्र शासित प्रदेश और राज्य जो है वो अटैच हैं, तो उसको जानना जरूरी है, जो मैं आगे बता दूंगा क्लास के। संपत्ति का अधिकार वर्तमान में वैधानिक अधिकार यानी लीगल राइट्स है, जिसकी रक्षा के लिए उच्च न्यायालय रिट जारी कर सकता है। राज्य के उच्च न्यायालय का मुख्य क्षेत्राधिकार के अंतर्गत कौन सा अधिकार नहीं आता है? तो परामर्श संबंधी अधिकार नहीं आता है। प्रारंभ सम, परामर्श संबंधी अधिकार जो है राज्य के उच्च न्यायालय का मुख्य क्षेत्राधिकार के अंतर्गत नहीं आता है। अधीनस्थ न्यायालयों की कार्य पद्धति का परीक्षण कौन सी याचिका करती है? तो ये करती है उत्प्रेषण। उत्प्रेषण करती है। अधीनस्थ न्यायालयों की कार्य पद्धति का की परीक्षण कौन करती है? तो ये करता है उत्प्रेषण। मूल अधिकारों का संरक्षण उच्च न्यायालय और उच्चतम न्यायालयों की अधिकारिता में आता है। मूल अधिकारों का संरक्षण जो है वो उच्च न्यायालय और उच्चतम न्यायालयों दोनों की अधिकारिता में आता है। भारत के संविधान के अनुसार जिला न्यायाधीश यानी डिस्ट्रिक्ट जज के अंतर्गत कौन सम्मिलित नहीं है? तो अधिकरण न्यायाधीश, ट्रिब्यूनल के जो जज होते हैं ना, वो जिला न्यायाधीश के अंतर्गत नहीं आते हैं। बस उनको सिविल राइट्स मिले हुए हैं, सिविल जज के पावर मिले होते हैं, लेकिन वो जिला न्यायाधीश के अंतर्गत सम्मिलित नहीं होते हैं। अब देखते हैं उच्च न्यायालय से संबंधित अनुच्छेद को। तो ये बेसिक अनुच्छेद जानना जरूरी है, खास करके देखते हैं, बात करते हैं अनुच्छेद 214, 214 आर्टिकल। राज्यों के लिए उच्च न्यायालय की व्यवस्था होगी, ये बताता है। 215 उच्च न्यायालय अभिलेख के न्यायालय के रूप में होगा, कार्य करेगा, ये बताता है। 216 उच्च न्यायालय का गठन से संबंधित बातें बताएगा। 217 उच्च न्यायालय के न्यायाधीश पद के लिए नियुक्तियां तथा अर्हताएं। 218 उच्च न्यायालय में उच्चतम न्यायालय से संबंधित कुल प्रावधानों को लागू होना। 219 उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की शपथ ग्रहण। 220 स्थायी न्यायाधीश बहाल होने के बाद प्रैक्टिस पर प्रतिबंध। 221 न्यायाधीशों का वेतन भत्ते आदि। 222 किसी न्यायाधीश का एक उच्च न्यायालय से दूसरे उच्च न्यायालय में स्थानांतरण। 223 कार्यवाहक मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति। 224 अतिरिक्त एवं कार्यवाहक न्यायाधीशों की नियुक्ति। उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों को पेंशन भारत की संचित निधि यानी कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया से दिया जाता है।
देखते हैं आर्टिकल टू ट्वेंटी फोर ए उच्च न्यायालयों में सेवानिवृत्त न्यायाधीशों की नियुक्ति। टू ट्वेंटी फाइव उच्च न्यायालयों का क्षेत्राधिकार। टू ट्वेंटी सिक्स कुछ रिट याचिकाएँ जारी करने की उच्च न्यायालयों की शक्ति। टू ट्वेंटी सिक्स ए अनुच्छेद टू ट्वेंटी सिक्स के अंतर्गत केंद्रीय अधिनियमों की संवैधानिक वैधता पर विचार नहीं किया जाना, निरस्त हो गया है ये। टू ट्वेंटी सेवन उच्च न्यायालय की सभी अधीनस्थ न्यायालयों पर अधीन अधीक्षण की शक्ति। उच्च न्यायालय जो है ना किसी भी सिविल कोर्ट में जाके वहाँ पर इंस्पेक्शन कर सकता है। टू ट्वेंटी एट उच्च न्यायालयों में कुछ मामलों का स्थानांतरण। टू ट्वेंटी एट ए राज्य अधिनियमों की वैधानिक वैधता से संबंधित प्रश्नों के विस्तारण के लिए विशेष प्रावधान, अब निरस्त हो गया है ये। टू ट्वेंटी नाइन पदाधिकारियों तथा सेवक एवं उच्च न्यायालय के व्यय से संबंधित बात इसमें लिखी गई है ट्वेंटी टू ट्वेंटी नाइन में। टू थर्टी में है उच्च न्यायालयों का क्षेत्राधिकार और टू थर्टी वन में है दो या अधिक राज्यों के लिए एक साझे उच्च न्यायालय की स्थापना। तो देखिए ये अगर याद नहीं भी होता है तो परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, बस इसको एक से दो बार इसको देख लीजिए, एक से दो बार बस इसको देख लेना है। चलिए एक बार इसको जो है ना अच्छे से देख लीजिए, ठीक है ना। एक बार बस इसको देखना है कि उच्च न्यायालय पीठ की अवस्थिति एवं क्षेत्राधिकार, इसको देखना है। तो नाम देखना है, स्थापना वर्ष, राज्य क्षेत्रीय और क्षेत्राधिकार, और मुख्य पीठ व खंडपीठ कहाँ कहाँ है इसको देखना है, ठीक है ना। तो कहाँ से संबंधित है, यहाँ से काफ़ी कुछ क्लियर हो जाएगा, एक बार देख लीजिए। और एक बार फिर जो है ना एग्जामिनेशन की जब घोषणा हो जाए उससे पहले एक बार देख लीजिएगा, बाकी इसको रटने या घोटने की ज़रूरत नहीं है। तो देखते हैं, कोलकाता स्थापना कब हुआ था कोलकाता हाई कोर्ट का, तो अठारह सौ बासठ में, ठीक है, अठारह सौ बासठ में कोलकाता हाई कोर्ट आया था। इसका क्षेत्राधिकार क्या है, तो पश्चिम बंगाल, अंडमान निकोबार द्वीप समूह। अब मुख्य पीठ व खंडपीठ कहाँ है, तो कोलकाता में है और पोर्ट ब्लेयर में खंडपीठ है इसकी। कोलकाता हाई हाई कोर्ट की खंडपीठ कहाँ है, पोर्ट ब्लेयर में है। अब बात करते हैं मुंबई की। मुंबई की स्थापना कब हुई थी, तो अठारह सौ बासठ में हुई थी। इसका क्षेत्र है महाराष्ट्र, दादर व नगर हवेली तथा दमन व दीव और गोवा, ये सब महाराष्ट्र के अंदर में है। अब समझिए कितना वजन है महाराष्ट्र के ऊपर में। महाराष्ट्र में दादर व नगर हवेली है, दमन है, दीव है और गोवा हाई कोर्ट है। और इसका जो खंडपीठ है, मुख्य मुख्य पीठ तो मुंबई है और इसका खंडपीठ है नागपुर में, पणजी में, औरंगाबाद में इसका खंडपीठ है। अब बात करते हैं मद्रास की। मद्रास की स्थापना कब हुई थी, अठारह सौ बासठ में। इसका जो राज्य क्षेत्र और क्षेत्राधिकार है तमिलनाडु और पुदुचेरी, पौंडीचेरी, पुदुचेरी हो गया है वो। और इसका अब जो है मुख्य पीठ एक ही है, वो कहाँ है, तो मद्रास में है। कर्नाटक में देखिए स्थापना का वर्ष है अठारह सौ चौरासी। कर्नाटक जो है इसका क्षेत्राधिकार है और ये कहाँ है, बेंगलुरु में है।
इलाहाबाद हाई कोर्ट की बात करें तो 1866 में ये स्थापित हुआ था, उत्तर प्रदेश में है। और इसमें आता है इलाहाबाद तो है ही, लखनऊ में भी एक खंडपीठ है, लखनऊ में खंडपीठ है इसकी। लखनऊ राजधानी है तो लखनऊ में होना ही था। अब बात करते हैं पटना की, तो 1916 में पटना हाई कोर्ट का जो है स्थापना हुआ है। और कहाँ पर है, इसका क्षेत्राधिकार क्या है तो बिहार है। और इसका जो है एक ही स्थान है पटना। पहले झारखंड मिला हुआ था ना, तो पटना हाई कोर्ट की एक शाखा रांची में भी थी, लेकिन अब वो झारखंड हाई कोर्ट बन गया है। अब बात करते हैं जम्मू एंड कश्मीर की। जम्मू एंड कश्मीर की स्थापना हुई 1928 में। जम्मू कश्मीर एवं लद्दाख को ये लेता है, श्रीनगर व जम्मू। देखिए अब यहाँ का जो मामला है ना वो चेंज हो गया है, क्योंकि जम्मू कश्मीर तो राज्य रहा नहीं, हाई कोर्ट तो रह गया, लेकिन अब राज्य नहीं रहा वो। तो इस तरीके से अब चीज़ें वहाँ की बदल चुकी है। अब बात करते हैं मध्य प्रदेश की, तो 1936 में इसकी स्थापना हुई, मध्य प्रदेश में है, इसका क्षेत्रा क्षेत्राधिकार मध्य प्रदेश पूरा है, पड़ता है। और ये है कहाँ पर, तो जबलपुर में है ये। इंदौर और गल, गवल ग्वालियर में इसकी खंडपीठ है, ठीक है ना। तो इन मध्य प्रदेश का भोपाल में नहीं है, आप ये देखिए गौर करिए तो जबलपुर में जो इसका मुख्य पीठ है और खंडपीठ इसका इंदौर और ग्वालियर में खंडपीठ है। अब बात करते हैं अब पंजाब और हरियाणा की। उन्नीस सौ सैंतालीस में स्थापित हुई। पंजाब, हरियाणा और चंडीगढ़ का क्षेत्र इसमें आता है। देखिए पंजाब आ गया, राज्य पूरा हरियाणा राज्य आ गया, और चंडीगढ़ केंद्र शासित प्रदेश भी तो है इन दोनों की राजधानी के अलावा, तो इन सबको ये कवर करता है चंडीगढ़ हाई कोर्ट। चंडीगढ़ इसका बस एक मुख्य पीठ है। फिर देखिए गुवाहाटी 1948 में बना, असम, नागालैंड, मिजोरम तथा अरुणाचल प्रदेश को ये पूरा को कवर करता है। गुवाहाटी में इसका जो है मुख्य पीठ है और खंड पीठ है इसका कोहिमा, इम्फाल और अगरतला में इसका खंडपीठ है। लेकिन हाई कोर्ट कौन सा है, तो गुवाहाटी हाई कोर्ट है। ओडिशा की बात करें तो 1948 में बना, ओडिशा पूरा को ये करता है और भुवनेश्वर में नहीं होकर कटक में है। उड़ीसा का हाई कोर्ट कहाँ है, तो वो कटक में है। अब बात करते हैं राजस्थान की। उन्नीस सौ उनचास में बना, पूरा राजस्थान को है ये। इसका जो मुख्य पीठ है वो जोधपुर में एस्टेब्लिश है और इसका खंड पीठ जो है ना, ब्रांच उसका जो है वो जयपुर में है, ठीक है ना। उल्टा होना चाहिए था लेकिन ऐसा नहीं है, जोधपुर में इसका मुख्य पीठ है। आंध्र प्रदेश की बात करें तो उन्नीस सौ चौवन में ये स्थापित किया गया। आंध्र प्रदेश का पूरा को ये कवर करता है और अमरावती में है ये, ठीक है ना। आंध्र प्रदेश का कहाँ पर है ये, अमरावती में है। अब बात करते हैं केरल की। उन्नीस सौ अंठावन में ये इस्टेब्लिश किया गया था। केरल व लक्षद्वीप को कवर करता है। एर्नाकुलम में इसकी जो है मुख्य पीठ इसकी एर्नाकुलम में है, ठीक है। केरल की तिरुवन तिरुवनंतपुरम में नहीं है, ये कहाँ पर है? एर्नाकुलम में है हाई कोर्ट। अब बात करते हैं गुजरात की, तो 1960 में ये स्थापित हुआ, पूरा गुजरात को कवर करता है, अहमदाबाद में है। तो यहाँ पर देखिए कि राजधानी का होना ज़रूरी नहीं है, राजधानी में किसी का खंडपीठ का होना ज़रूरी नहीं है। अब बात करते हैं दिल्ली की। दिल्ली कब स्थापित हुई? 1966 में। दिल्ली पूरे दिल्ली को कवर करता है और इसका मुख्य पीठ कहाँ है? दिल्ली में ही है। हिमाचल प्रदेश की बात करें तो उन्नीस सौ सड़सठ में स्थापित हुआ, पूरे हिमाचल प्रदेश को कवर करता है। कहाँ है? तो शिमला में है, राजधानी में ही है ये। सिक्किम 1975 में ये स्थापित हुआ, सिक्किम पूरे सिक्किम को कवर करता है। गैंगटोक जो है वहाँ पे इसकी मुख्य पीठ है, कोई खंडपीठ नहीं है इसकी। बात करते हैं छत्तीसगढ़ की। छत्तीसगढ़ का हाईकोर्ट 2000 में स्थापित हुआ, छत्तीसगढ़ को पूरा कवर करता है, बिलासपुर इसकी मुख्य पीठ है। उत्तराखंड की बात करें तो 2000 में स्थापित हुआ, उत्तराखंड है और नैनीताल में जो है इसका जो है इसका मुख्य पीठ है। उत्तराखंड का नैनीताल में मुख्य पीठ है। झारखंड 2000 में स्थापित हुआ, झारखंड में है, रांची इसकी मुख्य पीठ है। पहले पटना हाई कोर्ट ही था ये, लेकिन अब चेंज हो गया वो। मेघालय 2013 में स्थापित हुआ, मेघालय पूरे को कवर करता है, शिलोंग में इसकी जो है मुख्य पीठ है। मणिपुर 2013 में स्थापित हुआ, पूरे मणिपुर को कवर करता है, इम्फाल इसकी मुख्य पीठ है। त्रिपुरा 2013 में स्थापित हुआ, त्रिपुरा को कवर करता है, अगरतला इसकी मुख्य पीठ है। तेलंगाना 2018 में स्थापित हुआ, तेलंगाना को कवर करता है, हैदराबाद जो है इसका मुख्य पीठ है, ठीक है ना। तो अब देखिए कि आठ केंद्र शासित प्रदेश विभिन्न राज्यों के उच्च न्यायालयों के अंतर्गत आते हैं, ये विशेष बात है, इसको देख लेना है। आठ केंद्र शासित प्रदेश विभिन्न राज्यों के उच्च न्यायालयों के अंतर्गत आते हैं और विशेष में हम लोग देखें तो छः उच्च न्यायालयों इलाहाबाद, बॉम्बे, गुवाहाटी, मध्य प्रदेश, मद्रास व राजस्थान की एक अस्थायी खंडपीठ है। छः उच्च न्यायालयों इलाहाबाद की, बॉम्बे की, गुवाहाटी की, मध्य प्रदेश की, राजस्थान की एक अस्थायी खंडपीठ है। जैसे राजस्थान की का एग्जाम्पल लें तो राजस्थान का जो मुख्य पीठ है हाईकोर्ट का, वो स्थापित है जोधपुर में, लेकिन उसकी जो खंडपीठ है वो परमानेंट रूप से जो है अस्थायी रूप से स्थापित है। तो कहाँ स्थापित है? जयपुर में है। केवल कर्नाटक कर्नाटक उच्च न्यायालय मुख्य पीठ बेंगलुरु की दो सर्किल खंडपीठ है, एक है धारवाड़ और एक है गुलबर्गा। चलिए दो तीन और चीज़ों को देख लेते हैं कि निवारक निरोध यानी प्रिवेंशन डिटेंशन के अंतर्गत एक व्यक्ति को बिना मुकदमा चलाए कितने दिन तक बंदी बनाकर रखा जा सकता है? तो तीन माह तक, तीन महीने तक जो है निवारक निरोध के तहत किसी को बंदी बना के रखा जा सकता है। इलाहाबाद उच्च न्यायालय का गठन कब हुआ था? तो वर्ष उन्नीस सौ अठारह सौ छियासठ में हुआ था। ये बेसिक क्वेश्चन है, यूपी पीसीएस में पूछा हुआ है।
न्यायालय में कार्यवाही लंबित होने की दशा में लागू की जाती है तो प्रतिषेध यानी प्रोहिबिशन लागू की जाती है। उच्च न्यायालय की अधीक्षण शक्ति में सैन्य न्यायालय यानी मिलिट्री कोर्ट शामिल नहीं है। अब देखिए, उच्च न्यायालय की प्रथम महिला न्यायाधीश अन्ना चंडी थी तथा प्रथम महिला मुख्य न्यायाधीश लीला सेठ थी। उच्च न्यायालय की प्रथम महिला न्यायाधीश अन्ना चांडी थी तथा प्रथम महिला मुख्य न्यायाधीश लीला सेठ थी। समझ में आ गया। लीला सेठ जी के बेटे हैं विक्रम सेठ, जिन्होंने एक किताब लिखी है ए सुटेबल बॉय, बड़ी फेमस किताब है। तो देखिए, ऐसे चीज़ों को जोड़ के रखा जाता है, चीज़ों चीज़ों को जोड़ के पढ़ा जाता है। तो चलिए अभी के लिए हम लोग इतना ही करते हैं। तब तक जिनको इच्छा हो आंसर राइटिंग के लिए ज्वाइन बटन दबा के उसमें आप आंसर राइटिंग की कोशिश कर सकते हैं, अन्यथा प्री के बाद देख लें या जहाँ से मन है वहाँ से करें। चलिए अभी के लिए इतना ही, धन्यवाद।